हेई, वेल्कम बेक तो आर चैनल दोस्तो अच्छकी इस वीडियो में आपको बाताऊंगा हाउ टू एनेबेल आटो कॉल रेकॉर्डिंग यानि के इस फोर में कॉल रेकॉर्डिंग कैसे करें दोस्तो कॉल रेकॉर्डिंग करने के लिए सबसे पहले phone डालर में याई है phone डालर open करने के बाद जब आप किसी भी नंबर पर call रगाएंगे call connect होते ही साइड में call record का features देखने को मिल जाएगा तो इस पर tap पर कि अब manually call record कर सकते हैं दोस्तो गोगोल call डालर में जब हम call record करते हैं तब recording सुरू होने से पहले दोनों साइड पे warning notification सुनाई देते हैं कि ए call record किये जा रहा है अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो इस वीडियो को सुरू से लेकर आन तक देखिए दोस्तो ऑटोमेटिक call record करने के लिए यहां phone डालर के अंदार three dotter line पे tap करके settings में जाइए call settings ओपेन करने के बाद यहां पर आपको call recording का एक features देखने को मिल जाएगा इस पर click करिए अगर call recording का option आपके phone में so नहीं कर रहा है तो phone डालर का सारे data एक बर clear कर दीजिए यहां home page पर google डालर के उपर long प्रेस करके app info में जाना है इसके बाद storage usage पर tap करके phone डालर का सारे data एक बर clear कर दीजिए phone डालर का data clear करते ही call recording option बापस सले आएगा call recording settings के अंदर कुछ इस तरह के interface देखने को मिलते है सबसे पहले हम आपको always record के और में बाते देते है number not in your contact इस option को enable करने से आपके phone में जब unknown number से call आएगा और automatically record करेगा selected number सबसे पहले always record select number को turn on करिए इसके बाद choose a contact में जाके जिस contact number का call आप record करना चाते है उसे select करिए चाहे तो आप multiple contact को add कर सकते है Google डालर में बीना contact number select किए आप auto call record नहीं कर सकते है इसलिए अगर आपको जुरूवत हो तो एक-एक करके सभी contact select कर लीजिए delete recording by default आपके phone में never select रहेगा मतलब हमारे phone में record किया गया call कभी नहीं delete होगा अगर आप call recording automatic delete करना चाते है तो इन में से 7 days, 14 days और 30 days को choose कर सकते है delete all recording now इस पे click करते ही सभी call recording तुरूण delete हो जाएगा दोस्तो इन सारे call recording को सुनने के लिए इहां पे recent call list में जाके उस number पा tap करना है फिर आपके सामने last record के गया call details से ले आएगा इसके अलबा आप history में याके सारे details देख सकते है साथी साथ share button पर click करके आप इस call record फाइल को दूसरे phone में भी भेज सकते है दोस्तो एदि आप call record announcement बंद करना चाते है तो इसके उपर हमने एक already video वानाय रखी है उपर आई बाटम पर उस video का link दे दूँगा आप जाके देख सकते है जब तक गोगल इस बाग को fix नहीं करते है एट इक्स आपके लिए 100% काम करेगा दोस्तो उम्मिद करते हूँ कि एफ वीडियो आपके लिए बहुँ देल भूलता इस वीडियो को like करके हमना challenge subscribe करना ना भूले